ना को कैफे जा ही रहे थे कि राम प्रवेश आ गया, हम सोच रहे थे आज दाल चावल खा लें, लेकिन हमने मूड बना लिया था लाबेला जाने का, लेकिन अब जाएंगे गीता भवन। जोनी भाई बता रहे हैं गीता भवन में अंदर की तरफ कोई कैंटीन है, पूरी सब्जी वाली नहीं, जो रोड पे अंदर की तरफ है। चल ढूंढते हैं कौन सी है। देख तूने सुनी है वैसे, बढ़िया खाना मिलता है, खाई है? किस जगह से रास्ता है?
सीधा जाओ नीचे मार्केट ही मार्केट है।
मेन जो है ना
अच्छा
हाँ
एंट्री है जो हाँ जी,
अच्छा अच्छा, वहाँ से,
सीधा नीचे रोड
जहाँ पे वो सच्चिदानंद
चलो ठीक है, चलो ठीक है। दो कैमरे फोरनर्स ने इसको दिए थे राम प्रवेश को, तो कह रहा है ये चल नहीं रहे हैं। एक ये निकॉन का है पुराना, ये तो बहुत पुराना है यार, अब तो ये पता है ये साला कोई फ्री में भी ना खरीदे। अब दिखाना ये वाला, एक निकॉन का ये है, विदेशों के, ये पता नहीं किस देश के अंग्रेज थे वो जो, जो दिए थे, ऑस्ट्रेलिया के थे, अपने टाइम के बढ़िया कैमरे थे ये।
ऑस्ट्रेलिया के थे वो।
तो ये ओपन नहीं हो रहे, बिल्कुल नहीं ओपन हो रहे, तो इनकी इनकी बैटरी निकाल तब पता चलेगा। ले एक्चुअली बता दूं, राम प्रवेश ने काफ़ी योगा इंस्टीट्यूट जब काफ़ी चलता था तो अट्ठारह कमरे यहाँ पे पूरा फॉरनर्स आते थे, पच्चीस तीस फॉरनर, तो हमेशा मतलब ये उनके लिए योगा योग पीठ में उनके लिए खाना बनाता था, डिनर लंच ब्रेकफास्ट, तो काफ़ी लगाव हो जाता है फॉरनर्स को, तो उन्होंने इसको कैमरे दिए हैं कुछ, तो वो दिखा रहा था दो कैमरे हैं भाई खतरनाक वाले हैं।
ये तो ओपन हो रहा है,
हालांकि अब इनका ज़माना चला गया, हो सकता है ये स्टार्ट होना हो, इनकी बैटरी देखनी पड़ेगी भाई। बैटरी इनको खोल जरा, खुल गया, बैटरी नहीं है ना। अरे इसमें तो वो वाले सेल डलते हैं जो नॉर्मल सेल है, तो एक बार सेल लिया डाल, इसको ले जा वहीं पर सेल डाल के देख तब पता चलेगा। उसका खोलना जो नहीं भाई, इसका क्या क्या सीन है, खोलना किस तरह का बैटरी है, ये चल रहा है।
ये तो चल रहा। हाँ फोटो भी खींच रखी है।
अरे वाह, तो करना काम को क्या दिक्कत है।
वीडियो भी।
और इसमें मेमोरी कार्ड है, कहाँ डलता मेमोरी कार्ड, कहाँ डलता है? या इसमें नहीं डलता मेमोरी कार्ड, ये मेरे कैमरे वाली लग जाएगी, चिंता मत कर, हम करके देख लेंगे। बस तू सेल ला, इसको ले जा, दोनों में सेल ब्रांड न्यू सेल डाल के ला, ड्यूरा सेल के ला। तो ये वाला कैमरा हमने खोल के देखा, इसमें मेमोरी कार्ड है। और दिखाओ भाई एक चीज़ दिखाता हूँ, देखो कितना पुराना कैमरा होगा, मेरे ख्याल से पंद्रह साल पुरानी चीज़ होंगी, दस पंद्रह साल पुरानी। हाँ, और देखो पहले ये चलता था वन जी बी का कार्ड है ये, अब अब तो मतलब चौंसठ जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी, ढाई सौ जी बी तक के आ रहे हैं जी बी, और ये वन जी बी का कार्ड। तब इसकी कितनी वैल्यू होती होगी, कितने फोटो खींचते होंगे, और कितना स्लो कार्ड होता है ये, बहुत स्लो। अगर मैं इसको लैपटॉप में लगाऊँ ना डाटा ट्रांसफर करने के लिए, तो एक ही फोटो कम से कम बहुत देर में ट्रांसफर होगा। तो अब तो टेक्नोलॉजी बहुत चेंज हो गई है, अच्छा लग रहा है देखने में। पहले यही कितनी बड़ी चीज़ होया करती थी, और जब कैमरे आया करते थे, काफ़ी अच्छा कैमरा है। इस तरह की क्वालिटी इंडिया में नहीं मिलती, इंडिया में थोड़ा डिजिटल कैमरे अलग हैं। तो एक्चुअली काफ़ी दिन से बोल रहा था आर पी की ऐसे कैमरे रखे, मैंने इसको बोला था कि लेके आ जा, मैं बात करते हैं। तो भाई इनका सॉल्यूशन ये निकला इन कैमरों का कि इनको घर में सजा के रख, क्योंकि इससे इससे अच्छे फोटो मोबाइल में खिंच जाते हैं। अब इनका जमाना गया, इस पे सेल में भी पैसे खर्च मत करना इनके ऊपर, ठीक है। बस इनको सजा के रख, अपने ड्राइंग टेबल में रख ले, अपना यादगार रहेगी कि कभी अंग्रेज ने दिए थे ऑस्ट्रेलिया के कैमरे। ओके ठीक है। तो भाई अब डिसाइड किया कि गीता भवन चलते हैं, कुछ खाने देखते हैं, उस तरफ कभी गए नहीं है। और ये मेरा लैपटॉप में अभी प्रोसेसिंग चल रही है, बीच में बंद हो गया था क्योंकि मैंने गूगल क्रोम खोल लिया था, गूगल क्रोम ना हैंग कर देता है इसको कभी कभी, तो उसने कर दिया था हैंग। अब दोबारा से मैंने स्टार्ट किया है इसकी एक्सपोर्ट, अभी लगेगा टाइम इसको आठ दस मिनट का, तो इसको मैं साथ लेके जाऊंगा। तो हम पहुंच गए हैं गीता भवन। इसके अंदर जोनी भाई ने बताया कि इसके अंदर मिलता है खाना, बहुत अच्छा सात्विक फूड है। तो देखते हैं किस तरह का फूड मिल रहा है। और यहाँ से गंगा का व्यू आज ऐसा आ रहा है, और ये रामझूला थोड़ा सा दिख रहा है। काफ़ी लोग आ रहे हैं यहाँ, तो आ ही रहते हैं लगातार, गंगा जल भर रहे हैं लोग, नीलकंठ जा रहे हैं, वहाँ पे शिवलिंग पे चढ़ा देंगे।
चलिए चलते हैं, देखते हैं क्या हिसाब किताब है गीता भवन का। मुझे कैमरे अलाउ है या वैसे आज ट्यूसडे है, ट्यूसडे की वजह से सारी दुकानें बंद हैं, काश ये खुला हो। हाँ जी, कैमरा बंद, कैमरा अलाउ नहीं है। तो अंकल जी मिले, इन्होंने बताया ग्यारह से बारह का टाइम है और सात से आठ बजे का टाइम है, अभी फ़िलहाल बंद है। भोजनालय बिल्कुल सामने है। तो चलो अब कहीं और खाते हैं, कहीं और चलते हैं। तो आज तो ट्यूसडे होने की वजह से मार्केट भी बंद है और गीता भवन और परमार्थ का टाइम सेम ही है, तो वहाँ भी नहीं मिलेगा। तो अंकल जी बोल रहे थे कि जो गीता भवन का मिठाई भंडार है वहाँ चले जाओ, वहाँ खा लो, पर वहाँ तो खाया हुआ है वो पूरी वगैरह खस्ता वगैरह। आप देखते हैं कहीं और लाबेला वगैरह की तरफ जाते हैं, इसलिए मैं बाइक लेके आया था क्योंकि यहाँ पे हाईली प्रेडिक्टेबल है। अब बाइक से कम से कम कहीं और तो चले जाएंगे। हेलमेट भी मैं हमेशा साथ में रखता हूँ कि गंगा पार करनी पड़े, मार्केट जाना पड़े तो वहाँ भी जा सकते हैं। कुछ नहीं पता कहाँ पे खाना मिले कहाँ पे ना मिले। वापिस आ गए गीता भवन के मिठाई भंडार पे, बाइक यहाँ पे पार्क कर दी है क्योंकि दुकान बंद है। और जॉनी भाई को एक थैला चाहिए था, काफी दिनों से ढूंढ रहे थे, तो यहाँ पे भी कुछ थैले टंगे हुए हैं, लेकिन बाद में देखते हैं, पहले खा लेते हैं। कितने का देते हो वैसे लगभग, कितने का ये? अच्छा ढाई सौ रुपये का सस्ता दे देते हैं। चलो कोई नहीं, आके खा पहले खा लेते हैं, उसके बाद देखते हैं। गीता भवन मिठाई दुकान, जलेबी खानी है मैं तो लूंगा।
पेड़ में पूड़ी।
अच्छा बेड़मी पूरी ये ले लें, बेड़मी पूरी आज पनीर वाला, चलो आज ये ले लेते हैं।
हम्म। हम्म, पेड़ में पूड़ी। हाँ।
तो अच्छा चलो बेड़मी पूरी ले लेते हैं, जलेबी ले लेते हैं थोड़ी सी, या कुछ और लेना है, बेसन बर्फी, वो तो मुझे कुछ इतना ठीक नहीं लग रहा।
पनीर नहीं है ये, आलू ही है। पचास ग्राम।
रसगुल्ला भी है, गुलाब जामुन भी है। आज गुलाब जामुन पर कर दें हमला <laughs> बहुत दिन हो गए। नहीं देख लेंगे दो कितने के हैं। चलो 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 यहाँ कटेगा। बेड़मी पूरी दो, only one hundred eight rupees, एक सौ आठ रुपये बेड़मी पूरी। और गुलाब जामुन दो दो कर दो एक एक प्लेट में, दो जगह। हमारे यहाँ मेरठ में बोलते हैं रसगुल्ले, इनको इनको भी रसगुल्ले बोलते हैं। उसने सफ़ेद वाले ला के दे दिए, मैंने कहा यार ये चाहिए नहीं थे।
बोलते हैं।
नहीं हाँ मैंने मैंने इनको ही रसगुल्ले बोल दिया। हमारे यहाँ मेरठ में ना लखपत बड़ौत में ये सब यही चलता है। ये आगे बेड़मी पूरी है, थोड़ा सा मस... इसमें क्या अंतर होता है, इसमें मसाला होता है अलग से?
मसाला होता है इसमें।
अच्छा इसमें मसाला, चलो आज खा के देखते हैं।
A few moments later.
तो भाई जिस काम के लिए दिल्ली गए थे सिर्फ एक ही काम रह गया था, हेलमेट नहीं मिल पाया था हमें। तो फाइनली एक दुकान पे गए थे घिटोरनी, वहाँ पे से इंस्टाग्राम से ऑर्डर कर दिया है, कोरियर से ये वाला हेलमेट पहुँच जाएगा संदीप के पास। हमारे कमरे के पास भाई मेहमान आए हैं, इनका स्वागत किया जाएगा। अगर ये कुछ स्वागत करवाएंगे तो। बिस्कुट तो है नहीं, कल जोनी भाई ने खा लिए थे <laughs> अब क्या करें, क्या दें।
भाई तकरीबन साढ़े चार बज रहे हैं, साढ़े चार नहीं पौने पाँच हो गए होंगे, तो पौने पाँच हो गए हैं। संदीप हालांकि हमारे पास आ गया था और अभी हम वो फॉरनर जो हमारा पड़ोसी है यूएक्स वो बात कर रहा है। वो तो कपड़े बहुत कम पहनता है, पता नहीं ऐसे ही घूमता रहता है। अभी मैंने टाइम लैप्स यहाँ से लिया, सुपर बार आता तो थोड़ा सा रिकॉर्डिंग भी कर लूँ मैंने सोचा। और यहाँ पे देखो क्या चांदनी रोशनी हो रखी है, उस तरफ से आवाज़ आ रही है लाइट की, ऊपर से मतलब पहाड़ों से रोशनी आ रही है छन के, मतलब बादलों से रोशनी आ रही है छन के, धूप नहीं है, एक अलग ही प्रकार की रोशनी है वहाँ पे उस पहाड़ पे। सुपर वो रखा है, ऐसा मन कर रहा है यहाँ का भी टाइम लैप्स रिकॉर्ड कर लूँ। भाई क्या हवा चल रही है, बिल्कुल अंधेरा हो गया। मेरा मन कर रहा है राम झूला पे जाने का बीच पे, पर यहाँ से भी सुपर इन्वायरमेंट है। मेरे एक जानने वाले हैं, मतलब सत्संगी हैं वो भी, तो वो हरिद्वार में उनकी धर्मशाला है, तो हालांकि मैं उनसे कभी मिला नहीं हूँ, तो वो भी मेरा यूट्यूब चैनल देखते हैं। तो उनके लड़के ने बोला चलो चलते हैं, मुझे मिलना है सुभाष से। तो मैंने बोला आ जाओ आप, तो अभी देखते हैं वो राम झूला के पास आएंगे, क्योंकि मेरे पास आज टाइम था, आज मैं यहीं पे ही था, तो उनको बुला लिया है। अभी थोड़ी देर में आ जाएंगे, हम भी वहीं घूमते हैं गंगा जी के पास में। अंधेरा हो रखा है फुल, मज़ा आ रहा है, ऐसे दिन बहुत कम आते हैं। बारिश आ चुकी है। बारिश में ये जंगल और भी घना हो जाता है और खूबसूरत भी हो जाता है और डरावना भी हो जाता है। देखो कितना अंधेरा है, पूरे में बारिश है भाई, बहुत खतरनाक मूसलाधार बारिश हो रही है और धीरे धीरे बढ़ जाएगी ये। और ऐसी बारिश में इससे अच्छी लोकेशन और क्या हो सकती है कि यहाँ पे बैठो और पूरा ऋषिकेश का नज़ारा लो। मूसलाधार बारिश के बीच में अपना कुक आरपी आ चुका है। इधर आ, इधर इधर, आज इससे कुछ बनाते हैं, आज ब्रेड पकौड़ा हो जाए। क्यों? मैंने कहा ब्रेड पकौड़ा कुछ चटपटी चीजें। क्या बनाएगा तू आज बारिश, इतनी मूसलाधार बारिश में?
बताना कुछ बढ़िया सा, जैसे उस दिन गुटके बनाए थे उसके बेसन के गुटके, वही बना दे यार दोबारा। <laughs> मेरा तो उसी का मन कर रहा है, वो नहीं जोनी भाई मना कर रहे हैं, बता क्या बनाएगा। यार देख लंच में तो तू दो चीज़ बनाता है, पराठे और पोहा। डिनर में तो सोचते हैं जब तक भाई बहुत तेज मूसलाधार बारिश हो रही है, उससे भी बहुत तेज होने और टपकन टपकने लगा पानी यहाँ से भी। भैया ने एमसील लगाई थी, एक्चुअली छत पे चढ़ के दिखती नहीं एमसील, दो तीन जगह से तो बंद कर दिया था, यहाँ यहाँ से बंद कर दिया था, यहाँ से भी टपक रहा था, लेकिन यहाँ से तीन जगह से और टपक रहा है। और बारिश सब जब बहुत ज़्यादा हो जाती है ना यहाँ पे, तो यहाँ से पानी आने लगता है, ये ये पूरे में गीला कर देगा अब इस फर्श को, और यहाँ पे तो आ ही रहा है पूरे में। ओ भाई <laughs> बारिश अभी थोड़ी सी हल्की पड़ गई है और सामने वाले पहाड़ आधे ढक चुके हैं फॉग में, और एयर क्वालिटी भी चेंज हो गई है, हल्की हल्की सी ठंडी फुहारें आनी शुरू हो गई हैं। बारिश हो रही है ना, ये देखो चिड़ियाओं को कैसे सुखा रही हैं, इनको भी बारिश पसंद नहीं है। ये देखो कैसे बैठी हुई है बेचारी, थोड़ी सी खिड़की खुली हुई है ना कमरे की, तो वहाँ बैठ गई एक तो जाके, सोच रही अंदर चली जाऊँ पर उसको डर लग रहा है अंदर जाने में कि फंस जाएगी कोई, किसी ने खिड़की बंद कर दी तो। और ये देखो इसके गर्दन में कैसे मसाज कर रही है ये। <laughs> वो भी गर्दन उठा के बैठ गई, ले कर ले मसाज कर ले। और ये इकट्ठी होकर बैठी है, हमेशा ग्रुप में बैठती हैं। और अभी भी बारिश काफ़ी तेज़ है। अमरूदों को देखो, अमरूद लगे हुए हैं सामने, अमरूद का पेड़ है, कोई भी अमरूद ऐसा नहीं होगा जिसमें कीड़े ना हो। कीड़ों की पार्टी हो रही है आजकल अमरूदों में। तो एग्जैक्ट बज चुके हैं साढ़े छः और आरपी ना आज पालक पनीर बना रहा था, लेकिन मार्केट में गया तो इसको पालक नहीं मिला, तो पालक पनीर कैंसिल। अब बनेगा मिक्स वेज और दाल और थोड़े चावल और रोटी। ये लाया कुछ तोलने के लिए, ये पता नहीं किस लिए लाया, किस लिए लाया ये?
ये लाया गैस तोलने के लिए।
अच्छा गैस तोलने के लिए। कितनी यूज़ हो रही है? अरे
जब जब बुलाते हैं ना वो
अरे अरे मेरे को बुलाना, मैं एक्सपर्ट हूँ उसमें, जो सिलेंडर स्कैम करते हैं ना ये, इसमें मैं एक्सपर्ट हूँ, मुझे बता देना, मैं ऐसी तैसी कर दूंगा उसकी।
बुलाते हैं ना। हाँ, कभी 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 कम कर देते हैं।
अरे तोलने की भी ज़रूरत नहीं है, गैस सील चेक कर लो, उससे बता दूंगा मैं, मैं हाथ से उठा के बता देता हूँ, इतना पावर है कि मतलब दो किलो का मैं वो भी बता दूंगा।
तो सही है।
ठीक है, तो कब आएगा वो मुर्गा मेरा?
वो तो चला गया आप।
आज चला गया
आज नहीं, तो ये गया था पाँच छः दिन पहले।
पाँच छः दिन पहले। अरे यार चल अगली बार हम होना हो मुझे बता देना भाई, उसको मैं घुमा दूंगा। वो भी याद करेगा कि कोई सुभाष चौधरी नाम का व्यक्ति ऋषिकेश में एंटर हो चुका है। <laughs> तो यहाँ पे ना सूरज निकलने की कोशिश कर रहा है लेकिन निकल नहीं पा रहा। आज की आरती तो परमार्थ निकेतन पे सुपर होने वाली, क्योंकि परमार्थ निकेतन की आरती से वहाँ से व्यू बहुत अच्छा आता है सूरज का ना, और ऐसा मौसम हो तो उसमें और भी अच्छा लगता है। तो अभी सोच देखते हैं, इनसे पूछते हैं चलना है नहीं चलना राम झूला के बीच पे, थोड़ा घूम के आते हैं। घूम के आए, कुछ जाना है या नहीं जाना थोड़ा बीच पे राम झूला की तरफ? चल फिर संदीप चलते हैं। अभी हम जा रहे हैं राम झूला बीच पर।
इसको प्लस माइनस भी लेकर चलते हैं तो तकरीबन साढ़े तीन सौ से चार सौ डॉलर।
<laughs> किसी ने दारू की बोतल का रैपर फेंका हुआ था, बाबा जी ने लात मारी। बढ़िया है बढ़िया है, ठीक जगह खड़ी है, गुड। जोनी भाई को पीनी थी कॉफ़ी, लेकिन मैंने उनको सजेस्ट किया था इस कैफ़े में पीते हैं, पर इस कैफ़े में कभी मन नहीं करता, कैफ़े अमृत गंगा में। तो उन्होंने बोला नहीं नहीं यहाँ नहीं पियेंगे, तो बिन कॉफ़ी के रह लेंगे। भाई ये वाला टहनी देखो, ये वाली टहनी बिल्कुल स्ट्रेट जा रही है, कितनी लंबी। गाय माता यहाँ खड़ी है और एक छोटी सी वहाँ पर है, गोबर करके आ रही है। क्या है, कुछ मिला खाने को? ओहो वो भी भाग के आई। कुछ मिला खाने को? कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। ये ज़्यादा क्यूरियस लग रही है। कुछ नहीं है, क्या चाहिए क्या चाहिए? जाओ अपनी माता के पास जाओ, ऊपर वो खड़ी वहाँ पे जाओ। राम झूला की सारी लाइटें जला चुके हैं ये। फिलहाल बहुत कम लोग हैं, बहुत कम लोग, क्योंकि आज ट्यूसडे है, लॉकडाउन है ऋषिकेश में, और वैसे भी ट्यूसडे में कम आते हैं। कॉरपोरेट वाले तो एक्सटेंड करते हैं तो संडे के बाद मंडे तक कर लेते हैं, और जो सैटरडे में आने होते हैं वीकेंड में फ्राइडे को आ जाते हैं कुछ कुछ लोग, इसलिए।
ये नज़ारा मैंने पहली बार देखा भाई। यहाँ पे एक छोटी सी नदी आ रही है इस तरफ से, बारिश तेज हुई ना पहाड़ों पे, ये मणिकूट पर्वत पे जहाँ पे हम रहते हैं, तो वहाँ का पानी भी ऐसे आता है रेत को काटते हुए, और ये गंगा जी में मिल गया। कुछ पुलिस वाले घूम रहे हैं जो कि वार्निंग दे रहे होंगे कि यहाँ से हटो, इनकी ड्यूटी रहती है। उधर सन के रिफ्लेक्ट, सन निकल नहीं रहा लेकिन सन की रेज ना आसमान में टकरा रही है और फिर ऐसे रिफ्लेक्ट कर रही है गंगा में। काफ़ी अच्छा नज़ारा लग रहा है, काफ़ी शांति, काफ़ी अच्छी हवा, कम लोग, बहुत शांति। ये चिड़िया को देखो बार बार कैसे उड़ रही है इसके ऊपर। यहाँ पे एक भेलपुरी वाले भैया खड़े हैं और पीपल का पेड़ और उसके नीचे कुछ साधु बैठे हुए हैं। पुलिस वाला खड़ा है वहाँ पे जो कि थक चुका है, यहाँ पे सबको वार्निंग दे देके। तगड़ा पहाड़ है मणिकूट पर्वत, बारिश होती है तो पहाड़ों से स्ट्रीम आती है बहुत सारी जो कि गंगा में मिलती है।
भैया करवा दो ना।
कल तो लिया था तुझसे,
मेरे से कर लिया।
बस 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 आज नहीं। तो भाई यहाँ पे एक पहाड़ी गाने की शूटिंग हो रही थी, पाँच छः लड़कियाँ थी और पाँच छः लड़के। तो जब तक मैं पहुँचा इनकी शूटिंग कंप्लीट हो चुकी क्योंकि अंधेरा हो गया, लाइटिंग कम हो गई। पुलिस आ गई है, अब सर्च कर रही है विक्टिम को कि किसके पास मास्क नहीं है। हालांकि वो बिना मास्क के बैठा, उसको टोका नहीं है। यहाँ पर गाना कंप्लीट हो चुका है भाई। जैसे जैसे अंधेरा होगा उतनी ही ज़्यादा राम झूला की चमक बढ़ जाएगी, क्योंकि लाइटें जो जल रही हैं वो निकल के आएंगी। अभी इतनी दिख नहीं पा रही क्योंकि ऊपर की लाइट ज़्यादा हावी हो रही है। जब थोड़ा सा ऊपर अंधेरा हो जाएगा तब दिखेगी भाई ये पूरी लाइटें। सुपर एनवायरनमेंट है वहाँ। तो भाई हम दिल्ली गए थे, वहाँ कितनी भीड़ लग रही थी उस पार्क में, सी पी में आदमी कितने थे, वो सारे टिकटॉक। ये वाला नया बीच निकल के आया, पहले ये नहीं, ये था मतलब वो ख़त्म हो गया ना तो सबका ध्यान इधर आ गया, ये ज़्यादा चौड़ा हो गया। साढ़े सात के लगभग हो गए हैं, आसमान की लाइट कम हो गई है। तो अब देखो किस तरह से उभर के आ रहा है राम झूला, कितना प्यारा लग रहा है। और यहाँ पर गंगा की आवाज़ें, गंगा की लहरों की बहुत तेज़ आवाज़ें। काफ़ी देर से बात कर रहे थे पुलिस वाले भैया से, तो इन्होंने बहुत इन्फॉर्मेशन दी। इन्होंने बताया कि अभी दस दिन पहले दो लड़के डूब गए, एक मतलब पत्थर पे खड़ा होकर फ़ोटो खींचने के लिए ऐसे गया तो उसका पैर फिसला, वो उधर गिरा, फिर दूसरा उसको बचाने गया तो वो भी, दोनों मर गए। और पता कहाँ मिले मिले वो बिजनौर में जाके। देखा कितना खतरनाक करंट है। फिर उन्होंने बोला कि पुलिस वालों ने यहाँ पर कांटा डाला देखने के लिए कहीं बॉडी यहाँ अटक ना रही हो, लेकिन वो पत्थर इन्होंने पकड़ के देखा रस्सा तो कह रहे इतना भारी था कि मुझे खींच के ले जाता। बहुत खतरनाक रिवर है भाई, मतलब रिवर गंगा बहुत डेंजरस है। और बस अपना जान बचाओ भाई, इसके पास मत जाना कभी, दूर से ही देख लो, ठीक है बस अपना।
आज सत्संग नहीं चल रहा इस आश्रम में। चलो भाई वापस जाते हैं। आरपी ने खाना बना दिया होगा। काफ़ी अंधेरी रोड है ये। अभी हमें जाना दो हज़ार फुट के एलिवेशन पे, एक हज़ार पे होंगे तो दो हज़ार फुट के। <laughs> मजाक कर रहा हूँ, मतलब इस तरह से हमारा रूम बिल्कुल ऊपर। फाइनली आठ बजे पहुंच गया भाई अपने योग पीठ पर। मुझे लगा आज की बारिश में भी पत्थर आए हैं यहाँ से, है ना? देखो ना कितने तगड़े पत्थर आए हुए हैं। सिर्फ अपनी बाइक खड़ी है, बाकी कोई लोग नहीं है। हमारी बिल्डिंग भी खाली हो चुकी काफ़ी, बहुत लोग चले गए जो योगा कोर्स कर रहे थे वो भी, और कुछ उल्टे सीधे आदमी वो निकाल दिए। ये छाता हमारा तो नहीं है, संदीप की साइकिल ठीक है, नहीं हुई चोरी, छाता हमारा नहीं है ना। तो पहुंच गए हैं भाई आरपी के किचन में और देखते हैं क्या क्या बनाया है। अरे वाह, रोटी कितनी सारी बना के रख दी भाई, मुझे लग रहा है बीस तीस रोटी।
अरे
हाँ ये रोटी किसी भी स्टाइल में बना दो।
मजे लो भाई आप।
देखो एक तो आटा इसका ख़त्म हो जाता है, अब ये दोबारा से आटा उसने का क्या।
अरे क्या बात कर रहे हैं आप, खाओ तो बहुत रोटी।
और पसीनों का ध्यान रखना, पसीने नहीं टपकने चाहिए किसी भी चीज़ में, तेरे को पसीने आ रहे हैं।
क्या बात कर रहे हैं, अभी इतना सोच रहा हूँ मैं।
<laughs> और ये ये बनाइए मिक्स वेज, चलो आज थोड़ी सी ज़्यादा सी बना ली। और दाल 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 बन गई।
अरे दाल भी तैयार है।
चलो भाई खाना है बस यहीं पे दिखा रहा हूँ मैं, अपनी प्लेट में नहीं दिखाऊंगा। ये मेरा कुकर, दाल बनी है भाई गजब। तो सवा आठ हो रहे हैं और खाना खाते हैं। खाना खाने में आधा घंटा लग जाएगा, फिर अपना नहाते हैं और फिर अपना दिन एंड। नौ बजे तो मैं मोबाइल बंद कर देता हूँ, नौ साढ़े नौ बजे। अब किसी से कोई बात नहीं, अब टाइम फॉर रिलैक्सेशन। अगर कुछ इंपॉर्टेंट हुआ तो बताता हूँ, वरना दोस्तों मिलते हैं कल। आज का दिन यहीं भी खत्म होता है। Good night, bye bye, take care.